तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आनंद, स्वागत करता हूं आप सभी का Designing Mantra में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको इन्फोसिस के चार ऐसे कोर्सेज के बारे में बताने जा रहा हूं जो आप सभी के लिए बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ इन सारे कोर्सेज को कंप्लीट करने के बाद आपको कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड की जाएगी। लेकिन इन चारों कोर्सेज में से एक कोर्सेज बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि इस कोर्सेज के अंदर आपको एमबीए लेवल की सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी। मतलब एमबीए के फुल सेमेस्टर में जो सारी चीज़ें, जो सारी बातें पढ़ाई जाती है, वही सारी चीज़ें आपको इस कोर्स के अंदर में भी पढ़ाई जाने वाली है, जो आप सभी के लिए यहाँ पर बहुत ही बेनिफिशियल साबित होगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं उसी कोर्स के बारे में जिसका नाम finance for non finance professional होने वाला है। तो बेसिकली इस कोर्सेज के अंदर आपको फाइनेंस के बारे में सारी चीज़ें बताई जाएंगी। इस कोर्स को वो लोग भी यहाँ पर ज्वाइन कर लेते हैं जिन्हें फाइनेंस के बारे में यहाँ पर जीरो नॉलेज है, क्योंकि इस कोर्स को यहाँ पर कुछ इसी तरीके से डिजाइन किया गया है। जो लोग यहाँ पर नॉन प्रोफेशनल है, नॉन फाइनेंस प्रोफेशनल है, वो लोग भी यहाँ पर इस कोर्स को कंप्लीट करके कुछ नई चीज़ों को सीख सकें। तो इस कोर्स के अंदर आपको कुछ ज़रूरी चीज़ें सिखाई जाएंगी, जैसे कि value of money, compound returns, how when and where to spend money, make trade offs about investment and growth. मतलब किस तरीके से आपको पैसे को स्पेंड करना चाहिए, कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, कैसे आपका पैसा ग्रोथ होगा, ये सारी बातें आपको यहाँ पर बताई जाएंगी। तो अब सीधे चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ, जहां से मैं आपको इन चारों कोर्सेज के बारे में एक एक करके पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर पाऊंगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे और मैं रोज़ आप सभी के लिए यहाँ पर वीडियोज़ बनाता रहूँ।
तो यहाँ पर हम लोग Infosys Springboard के ऑफिशियल साइट पर पहुंच चुके हैं, जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले कोर्स जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, finance for non finance professional होने वाला है, जिसके अंदर कंपनी ने यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर रखा है full semester MBA level finance course आपकी यहाँ पर होने वाली है। साथ ही साथ दूसरी कोर्सेज की अगर बात करें तो यहाँ पर building Alexa skills for home automation with Raspberry Pi, इस कोर्स को बिल्कुल बिगिनर लेवल के लोग यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी प्रोग्रामिंग या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स नॉलेज की यहाँ पर ज़रूरत नहीं होने वाली है। तीसरी कोर्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं your first step to a programmer to a software architect. आप एक प्रोग्रामर से सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट कैसे बन सकते हैं, तीसरी कोर्स बेसिकली इसके ऊपर यहाँ पर बेस्ड होने वाली है। और जो हमारी लास्ट कोर्स यहाँ पर होने वाली है टेकिंग इफेक्टिव प्रोफेशनल नोट्स, इस कोर्स के अंदर आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें सिखाई जाएंगी जो आपके इंटरव्यू में और मीटिंग में बहुत ही काम आने वाली है। तो एक एक करके इन चारों कोर्सेज के ऊपर बात करने वाले। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं finance for non finance professional courses के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको इन शॉर्ट चारों कोर्सेज के बारे में थोड़ी ब्रीफ में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कंपनी ने यहाँ पर साफ साफ मेंशन कर रखा है this short courses survey all the major topics covered in a full semester MBA level finance course. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एमबीए लेवल फाइनेंस कोर्स में जो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है वही सारी चीज़ें आपको इस कोर्स के अंदर प्रोवाइड की जाएगी। तो इस कोर्स को कैसे करना है, बात आती है आपको सबसे पहले यहाँ पर स्टार्ट के बटन पर क्लिक करना है, लेकिन इसका प्रोसेस यहाँ पर थोड़ा सा अलग होने वाला है जो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो इस कोर्स के बारे में हम लोग वीडियो के लास्ट में बात करेंगे क्योंकि इसका प्रोसेस यहाँ पर थोड़ा सा अलग होने वाला है।
बात कर लेते हैं कुछ और कोर्सेज के बारे में जो कि बिल्डिंग अलेक्सा स्किल्स। तो बेसिकली इस कोर्स के अंदर आपको अलेक्सा स्किल्स को बिल्ड करने सिखाया जाएगा, जिसमें कि होम ऑटोमेशन होने वाली है, जिससे कि आप अपने घर के किसी भी अलेक्सा डिवाइसेस के साथ यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब कुछ प्रोजेक्ट पर आपको काम करना होगा जिसे आप यहाँ पर अपने घर के अलेक्सा डिवाइसेस के साथ यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। तो बेसिकली आपको अलेक्सा स्किल्स के बारे में यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी और विदाउट एनी प्रोग्रामिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स नॉलेज, मतलब मतलब अगर आपको यहाँ पर प्रोग्रामिंग नॉलेज नहीं है या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स नॉलेज नहीं है तो भी यहाँ पर आप इस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पर इस कोर्सेज को कर कर एलेक्सा स्किल्स को सीख सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट भी लिखा गया है। You can earn a certificate on completing this content. इस कंटेंट को कंप्लीट करने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसी तरीके से यहाँ पर और भी कई सारे कोर्सेज है, जैसे कि आपको एक प्रोग्रामर से सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट कैसे बनना है उसके बारे में यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की गई है। इस कोर्स के अंदर में आप सीखेंगे, you will learn about the fundamental pillars of a software architect, technology skill, domain knowledge and soft skill. तो ये सारी चीज़ें आपको इस कोर्स के अंदर सिखाई जाएंगी। यहाँ पर भी आपको कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जा रहा है। और जो हमारा लास्ट कोर्स है जिसमें कि आपको taking effective and professional notes के बारे में बताया जाएगा जो आपके यहाँ पर काम आने वाले हैं, कुछ टेक्निक्स के बारे में बताया जाएगा जो आपके इंटरव्यू और मीटिंग्स में यहाँ पर काम आने वाले हैं। तो इन सारे कोर्सेज को ज्वाइन करने का फंडा बिल्कुल सिंपल है। आपको सिंपली स्टार्ट के बटन पर यहाँ पर क्लिक करना है। एज अ रिजल्ट एक न्यू पेज खुलेगा जिसके अंदर आपको कोर्सेज यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। कंटेंट आपको सबसे पहले यहाँ पर बताया जाएगा, आप देख सकते हैं कंटेंट में जाकर आप देख सकते हैं आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ पर सिखाई जाएंगी। फिर लास्ट में एक असेसमेंट होने वाला है जो कि 45 मिनट का होने वाला है, जिसमें आपको यहाँ पर पास करना होगा। उसके बाद ही आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट प्रोवाइड की जाएगी। लेकिन आप एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखें, प्रोग्रेस इंस्ट्रक्शन में जब आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर तीन चीज़ें आपको दिखाई जा रही है, तो आपको यहाँ पर स्किप नहीं करना है कोर्सेज को। अगर आप स्किप करेंगे तो आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट बिल्कुल भी नहीं मिलने वाली। जो भी चीज़ें वो मार्क एज कंप्लीट मैनुअली होनी चाहिए, मतलब अपने आप यहाँ पर मार्क एज कंप्लीट होनी चाहिए, उसके बाद ही आप यहाँ पर एलिजिबल हो पाएंगे सर्टिफिकेट के लिए। तो इसी तरीके से आप इन तीनों कोर्सेज को कर सकते हैं। जिस भी कोर्स में आपका ज़्यादा इंटरेस्ट है उस कोर्स को आप यहाँ पर जा करके कर सकते हैं। तो अब फाइनली बात करते हैं finance for non finance professional courses के बारे में। तो सिंपली आपको यहाँ पर स्टार्ट के इस बटन पर जाकर के क्लिक करना है। एज अ रिजल्ट एक न्यू पेज खुलेगा, न्यू विंडो खुलेगा, जिसके अंदर जाकर के आपको ये कोर्सेज को यहाँ पर कंप्लीट करना है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये कोर्सेज आप देख सकते हैं थर्टीन आवर फिफ्टी सेवन मिनट की होने वाली है, मतलब लगभग चौदह घंटा की ये कोर्सेज होने वाली है जो बिल्कुल बिगिनर लेवल की होने वाली है। साथ ही साथ ये बिल्कुल फ्री है। वन पॉइंट सिक्स के स्टूडेंट अभी तक यहाँ पर इनरोल कर चुके हैं और ये आपको कोर्सेरा पर अवेलेबल मिलेगी। लेकिन यहाँ पर बात ये आती है कि कोर्सेरा के कोर्सेज के साथ इन्होंने यहाँ पर टाई अप कर रखा है इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड, मतलब आप सोच सकते हैं ये कोर्सेज कितनी हाई लेवल की होने वाली, कितनी अच्छी होने वाली है, इसलिए इन्हें यहाँ पर ऐड किया गया है इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड के इस ऑफिशियल साइट पर। लेकिन ये कोर्स यहाँ पर एक्सपायर कर चुका है मई टेन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को, लेकिन फिर भी आप इस कोर्स को यहाँ पर कर सकते हैं। मैं आपको कुछ प्रोसेस बताऊंगा, कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिससे फॉलो करके आप इस कोर्स को यहाँ पर बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं।
तो अब बात करते हैं इस डिमांडिंग कोर्सेज को आप यहाँ पर कैसे बिल्कुल फ्री में सीख सकते हैं। तो सिंपली आपको ओपन इन न्यू विंडो पर जाकर के क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एज अ रिजल्ट एक न्यू पेज यहाँ पर खुलेगा जिसके अंदर आपको यहाँ पर कोर्स को ब्राउज करना है। तो मैं इसे यहाँ पर कोर्स को ब्राउज कर लेता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर आपके कोर्सेज तो खुलेंगे लेकिन उसके अंदर आपको कुछ भी चीज़ें यहाँ पर दिखाई नहीं जाएंगी, मतलब आपको कोई भी वीडियो लेक्चर यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कोर्स हमारा एक्सपायर कर चुका है, पर सेम कोर्सेज को आप देख सकते हैं, सेम कोर्सेज जो कि यहाँ पर जिसके इंस्ट्रक्टर जेम्स वेटसन होने वाले हैं, सेम कोर्सेज को मैं आपको यहाँ पर कोर्सेरा से कैसे करना है इसके बारे में पूरी अपडेट यहाँ पर देने वाला हूँ। तो फाइनली हम लोग यहाँ पर कोर्सेरा के ऑफिशियल साइट पर आ चुके हैं जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर रखा है। तो यहाँ पर भी आपको सेम कोर्सेज करने को मिलेंगी जो आपके लिए बिल्कुल फ्री होने वाला है। सेम कोर्सेज है, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके इंस्ट्रक्टर का नाम सेम नाम यहाँ पर भी है। मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा जो कोर्सेज आपको इन्फोसिस की तरफ से यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा था, यहाँ पर भी आपको सेम इंस्ट्रक्टर मिल जाएंगे, मतलब ये कोर्सेज दोनों बिल्कुल सेम होने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग एक लाख चालीस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पर इनरोल कर चुके हैं। तो इस कोर्स को आपको कैसे करना है इसका यहाँ पर दो ऑप्शन है। सबसे पहले आपको इनरोल फॉर फ्री पे यहाँ पर जाकर के क्लिक करना है, जिसके अंदर अगर आप इस कोर्स को परचेस करेंगे जिसकी कीमत यहाँ पर दो हज़ार दो सौ पचास रुपये होने वाली है, जिसमें आपको एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर सिर्फ कोर्सेज को करना चाहते हैं, क्योंकि फाइनेंस से रिलेटेड कोर्सेज है, तो यहाँ पर सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा कि कैसे आपको फाइनेंस से रिलेटेड डिसीजन यहाँ पर लेना है। तो मुझे नहीं लगता यहाँ पर सर्टिफिकेट आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो आपको सिंपली ऑडिट ओनली पे क्लिक करके ये कोर्सेज को करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑडिट ओनली में एक ऑप्शन आपको मिलेगा, you will have access to all courses material except graded items. मतलब आपको यहाँ पर कोर्स के सारे मटेरियल मिलेंगे लेकिन ग्रेडेड आइटम्स आपको यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। लेकिन अगर आप इस कोर्स को कंप्लीटली पूरी तरीके से करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर फाइनेंशियल एड अवेलेबल का एक बटन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू टू the application पर जाकर के क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस तरीके का एक पेज यहाँ पर खुलेगा जिसके अंदर आपको यहाँ पर एप्लीकेशन को फिल करना है। तो एप्लीकेशन को कैसे फिल करना है जिससे कि आपका यहाँ पर फाइनेंशियल एड एप्लीकेशन अप्रूव हो जाए और आप इस कोर्सेज के सारे चीज़ को यहाँ पर ग्रेडेड आइटम्स को भी यहाँ पर फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जिसकी प्राइस दो हज़ार दो सौ पचास रुपये है, लेकिन आप फाइनेंशियल एड के थ्रू यहाँ पर बिल्कुल फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। कैसे करना है मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। तो आपसे यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसी के आंसर को आपको यहाँ पर डिफाइन करना है, इस बॉक्स में लिखना है एक सौ पचास वर्ड में। तो वहीं से ये डिसाइड होगा कि आपको यहाँ पर आपके फाइनेंशियल एड एप्लीकेशन को यहाँ पर अप्रूव किया जाएगा या नहीं। तो मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें लिख रखी है, मैंने यहाँ पर कई सारे एप्लीकेशन को यहाँ पर अप्लाई किया था तो मेरा यहाँ पर एक्सेप्ट हो चुका है। तो क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर लिखनी है आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसे लिख रखा है और मैंने इसे डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर रखा है। तो आप लोग यहाँ पर सेम चीज़ें नहीं लिखें, आप लोग थोड़ी बहुत चेंजेस कर दें, उसके बाद आप लोग भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको पूरी वीडियोज़ चाहिए तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर यहाँ पर देख सकते हैं, how to write financial application aid for Coursera. तो यहाँ पर मैंने एक वीडियो भी बना रखा है जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर रखा है। तो इस वीडियो के अंदर आपको पूरी जानकारी मिलने वाली, लाइव एप्लीकेशन कैसे अप्रूव्ड होता है, कैसे आपको यहाँ पर फाइनेंशियल एड के लिए अप्लाई करना है, जिसके बाद आप इन सारे कोर्सेज को बिल्कुल फ्री में एक्सेस कर सकते हैं।
तो कुछ इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर इन सारे कोर्सेज को एसेस कर सकते हैं, जिसमें कि एक course financial for non finance professional होने वाला है जो आपको कोर्सेरा पर मिलने वाली है। बाकी तीनों कोर्सेज आपको यहाँ पर मिल जाएगी इन्फोसिस के साइट पर, जिसे कंप्लीट करने के बाद आपको एक यहाँ पर सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।